हेलो फ्रेंड्स, हमारा देश भारत गुलामी की जंजीरों में लगभग 200 सालों तक बंधा रहा और फिर न जाने कितने शहीदों के बलिदान के बाद हमारे देश को आज़ादी का दिन देखने मिला। इस आज़ादी को दिलाने में ऐसे कितने ही लोग हैं जिन्हें हम नहीं जानते या जानते भी हैं तो केवल उनका नाम। ऐसे ही एक स्वतंत्रता सेनानी थे gopal krishna gokhale। आज मैं krantikari sena की ओर से इन्हीं के संबंध में जानकारी दूंगी। gopal krishna gokhale एक स्वतंत्रता सेनानी, समाजसेवी, विचारक एवं सुधारक थे। gopal krishna gokhale को वित्तीय मामलों की अद्वितीय समझ और उस पर अधिकारपूर्वक बहस करने की क्षमता से उन्हें भारत का ग्लेडस्टोन कहा जाता था। उन्होंने एक संस्था सर्वेंट्स ऑफ इंडिया की स्थापना की, जो आम लोगों के हितों के लिए समर्पित थी। देश की आज़ादी और राष्ट्र निर्माण में gopal krishna gokhale का योगदान अमूल्य है। उन्होंने ब्रिटिश शासन के अधीन भारत पर एक सार्वजनिक भाषण दिया, जिसकी बहुत सराहना हुई। अपने लेख और भाषण के माध्यम से उन्होंने लोगों के अंदर छुपी देशभक्ति को जगाने की कोशिश की। वह दिल्ली में इंपीरियल विधान परिषद के सदस्य बने, जहां वह देशवासियों के हित के लिए अपनी बात रखते थे। गोखले को हमारे देश की आर्थिक समस्याओं की अच्छी समझ थी, जिसे वो बहस के दौरान काफ़ी चतुरता से प्रस्तुत करते थे। गोखले ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीयों पर किए जा रहे अनुचित व्यवहार के संबंध में अपने विचार प्रकट करने इंग्लैंड चले गए। वहां पर उन्होंने विभिन्न सभाओं को संबोधित कर सबको मंत्रमुग्ध किया। उनकी आवाज़ सार्वजनिक हितों के मामले में और अधिक सुनी जाने लगी। गोखले अपने जीवन के अंतिम वर्षों में भी सक्रिय रहे, जिसमें उनकी विदेश यात्राएं और आंदोलनों और सुधार कार्यक्रमों में योगदान शामिल है। वह मधुमेह और दम के मरीज थे और अत्यधिक बोलने से उनके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर पड़ा। अंत में 19 फरवरी 1915 को उनकी मृत्यु हो गई। उनके अंतिम संस्कार के समय बाल गंगाधर तिलक ने कहा था कि भारत का हीरा, महाराष्ट्र का आभूषण, श्रमिकों का राजकुमार यहाँ इस स्थान पर परालौकिक विश्राम ग्रहण कर रहा है। उनकी ओर देखिए और उनके जैसा आचरण करने का प्रयास कीजिए। इस प्रकार गोखले का संपूर्ण जीवन भारतीयों के विकास में लगा रहा। आज 9 मई उनके जन्मदिन पर krantikari sena की ओर से हार्दिक बधाई। जय हिंद, जय भारत।